नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल civil engineering में। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर जरूर कर देंगे। चलिए फ्रेंड्स अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पूछ रहा आपसे कि when, when a member is subjected to axial tensile load the greater normal stress is equal to. Normal stress जो किसके इक्वल होगा जब हम मेंबर पे टेंसाइल लोड लगा रहे हैं। तो आप जानते हैं ठीक कि tau max, tau max is equal to क्या होता है मेरा major principal stress sigma one minus minor principal stress sigma two by two. ठीक, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरा माइनस माइनर प्रिंसिपल स्ट्रेस हो जाएगा जीरो, जब टेंसाइल लोड लगाएगा ये हो गया मेरा ये, जब ये जीरो हो गया इसके इक्वल इधर आ जाएगा तो हमारा नॉर्मल, नॉर्मल स्ट्रेस जो है किसके इक्वल हो जाएगा टू टाइम्स ऑफ ठीक मैक्सिमम शियर स्ट्रेस की। तो ऑप्शन नंबर सी में ठीक दिया हुआ है twice of maximum shear stress. अगर बात करें इसके सोल्यूशन की तो देखेंगे हाँ पे ठीक कोई मेंबर उस पर टेंसाइल लोड लगाया है तो माइनर और मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस लिखा, ठीक उस पर टाउ मैक्स का फार्मूला लगा के और जो मेरा है सिग्मा वन जो है मेरा two times of shear stress के इक्वल हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कर आए मोहर सर्किल ठीक stress theory based on the following fact. Mohr circle जो हमारा ठीक इनमें से किस पे जो है आधारित है, बेस है। तो material fail essential by shear ठीक कि ultimate strength of the material is determined by stress in the plane of slip, क्या स्लिप होता है ठीक, या सी देखते हैं फेलोर ठीक क्रिटेरियन ठीक is the independence of the intermediate principal stress, बिल्कुल सही ठीक। हमारा जो मोहर सर्किल रहता है ठीक वो क्या है फेलोर क्रिटेरियन है, ठीक है, इंडिपेंडेंस आता है किसी इंटरमीडिएट प्रिंसिपल स्ट्रेस, यानी कि हमारा जो है सिग्मा टू, सिग्मा वन और सिग्मा थ्री लगता है। सिग्मा टू जो है मेरा ये तो इंटरमीडिएट है, इसे क्या रहता है फ्री रहता है, यही दोनों बस काम करते हैं, ठीक है, यानी कि option number C is correct answer. बात करें सोल्यूशन की तो देखेंगे यहाँ पे ठीक मोहर सर्किल जो हमारा मोहर थ्योरी जो हमारा ठीक ये किस पे बेस है माइनर और मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस पे, ना कि इंटरमीडिएट पे। तो option number C is correct answer. Next question में चलते हैं। पूछ रहा है the shear stress distribution over beam of solid circular section. Solid circular section के लिए आपको बताना है मेरा शियर स्ट्रेस जो होगा किसके बराबर होगा।
तो सॉलिड सर्कुलर सेक्शन जो होता है हमारा, उसका जो ठीक शेयर स्ट्रेस होता है वो किसके बराबर होता है, एक दशमलव तीन तीन, ठीक है, और शेयर स्ट्रेस क्यूमीन के। तो option number C is correct answer, ठीक है। तो हमारा शेयर स्ट्रेस अगर पूरे रेक्टेंगल का कितना होगा तो टाउ मैक्स उसका जो होगा किसके बराबर हो जाएगा, वो बराबर हो जाएगा एक दशमलव पाँच टाउ एवरेज के। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सोल्यूशन देख लेंगे, ठीक, सर्कुलर का ये मेरा एक दशमलव तीन तीन टाउ एवरेज के बराबर टाउ मैक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, रेशियो पूछ रहा है आपसे फ्लेक्सचरल रिजिडिटी का, जब बीम बी इंटू डी हो, बी इंटू डी हो, और जब दूसरा बीम जो मेरा बी इंटू टू डी होगा तो इन दोनों पूछ रहा है इसका फ्लेक्सचरल रिजिडिटी यानी कि ई आई, ठीक है, ई आई पूछ रहा है, ई आई का रेशियो कितना होगा, ठीक, यानी कि बीम में ई तो सेम रहेंगे, बचेगा क्या आई बाई, ठीक, ये फर्स्ट बीम हो गया मेरा सेकेंड बीम, तो आई बाई आई टू देखते हैं, तो फर्स्ट बीम के लिए रेक्टेंगल है, ठीक है, उसके लिए मैं क्या हो जाएगा, आई का value B D cube divided by बारह बटा इस बीम के लिए, इस बीम के लिए क्या हो जाएगा बी डी का क्यूब यानी कि एट डी क्यूब बटा बारह, सारा डाटा आपको कट जाएगा, ठीक है, बचेगा क्या बस एट, यानी कि वन बाई ऊपर वन नीचे eight, one by eight is correct answer, यानी कि option number C is correct answer. अगर बात करेंगे सोल्यूशन की तो देख लेंगे यहाँ पे, ठीक, ई आई का रेशियो जो निकाला है तो वन बाई एट आंसर आया। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, पूछा फॉर रेक्टेंगुलर बीम है, ठीक, मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस पूछ रहा है आपसे, एवरेज स्ट्रेस के बराबर होगा। तो अभी बता हैं कि रेक्टेंगल बीम के लिए, ठीक, रेक्टेंगल बीम के लिए जो मेरा शेयर स्ट्रेस होता है मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस, वो, वो एक दशमलव पाँच टाउ एवरेज के बराबर होता है, यानी कि option number C is correct answer, ठीक, देख लेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि shear stress at distance Y above neutral axis, ठीक, on the prismatic beam due to shear force, कह रहे हमारा वाई डिस्टेंस में शेयर स्ट्रेस कितना होगा, ठीक है, आपको यही बताना है। वो कितना होता है, वो मेरा होता है जब कोई क्रॉस सेक्शन हो, वाई डिस्टेंस पूछ रहा हो कि शेयर स्ट्रेस कितना होगा, वो होता है मेरा कितना, ठीक, शेयर फोर्स इंटू एरिया, ठीक, into C G divided by I into B, यानी कि option number A is correct answer. Shear force हो गया, एरिया हो गया उस सेक्शन का, सी जी हो गया यानी कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी यानी कि वाई बार जिसे बोलते हैं, बटा आई हो गया इंटू बी, ठीक है, option number A is correct answer, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि for a given shear force a cross symmetrical I section and the intensity of the shear stress maximum at the, कह रहे हैं यहाँ पे शेयर स्ट्रेस पूछ रहा है, किसका शेयर स्ट्रेस पूछ रहा, किसका पूछ रहा है, I section का। I section का जब बनाएँगे तो कुछ इस तरह बनता है यहाँ पे, ठीक है, I section का ठीक, तो यहाँ पे देखिए शियर स्ट्रेस कहाँ पे जाते हैं, सेंटर पे, तो ठीक बीम के सेंटर पे, यानी कि बीम के सेंट्रॉइड पे। तो option number D is correct answer. ठीक है, बात करेंगे इसको सोल्यूशन की, तो देखेंगे यहाँ पे मैक्सिमम शियर स्ट्रेस जो आ रहा है आपको बीम के सेक्शन पे आ रहा है, यानी कि बीम के सेंट्रॉइड पे, यानी कि option number D is correct answer. Next question पे चलते हैं। पूछ रहा for a beam stress, stress का रेशियो बताना है, moment of resistance beam equal cross sectional when इसको प्लेस कर दिया जा रहा है टू साइड हॉरिजॉन्टल, ठीक, मोमेंट, मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस कितना होगा जब डायगोनल उसका हॉरिजॉन्टल कर दिया जा रहा है। यानी कि दो केस पूछा है, एक पूछा है मेरा एक कंडीशन ये वाला, ठीक, दूसरा पूछ रहा है कि जब उसका डायगोनल हॉरिजॉन्टल कर दिया जाए, यानी कि देखिए इसका डायगोनल हॉरिजॉन्टल कर दिया गया, तो इन दोनों का रेशियो पूछ रहा है कितना होगा, कौन सा, M one by M two, moment of resistance पूछ रहा है। ठीक है, तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस यानी कि एम इक्वल टू, ठीक है, क्या आ जाएगा, सिग्मा इंटू जेड, ठीक, यानी कि जेड का रेशियो निकाल, सिग्मा तो दोनों में सेम होगा, ठीक, यानी कि जेड का सेक्शन मॉडुलस निकालते हैं, देखते हैं कि इसका जो है कितना रेशियो आएगा एम वन और एम टू का। बात करेंगे इसके सोल्यूशन की, तो देख लेंगे यहाँ पे, ठीक, मेरा स्क्वायर बीम है, ठीक, स्क्वायर बीम है और एक है स्क्वायर बीम जब इसका डायगोनल हॉरिजॉन्टल कर दिया गया, दोनों केस में आई का वैल्यू तो सेम आएगा, बी डी क्यू मतलब वही बी डी क्यूब रेक्टेंगल का हो गया, तो बी डी क्यूब यानी कि डी ए के पावर फोर हो जाएगा जब साइड ए हो तो ए के पावर फोर डिवाइडेड बाई बारह आ गया, आई का वैल्यू सेम आएगा। ठीक, अब ए की बात करते हैं, वाई की, वाई इक्वल टू क्या आ जाएगा मेरा, वाई इक्वल टू क्या है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी से डिस्टेंस है, ठीक, किसी भी सरफेस से, ठीक, तो हो जाएगा मेरा क्या, वाई इस वाले के लिए मेरा वाई वन का वैल्यू क्या आ जाएगा, ए बाई टू, बीच में इस वाले के लिए क्या होगा देखेंगे, इस वाले के लिए डिस्टेंस होगा, ये डिस्टेंस निकलेगा कितना, ठीक, जब यहाँ पे आप निकालेंगे तो आपको ये मिलेगा कितना, under root two A by two, ये याद रखेंगे डिस्टेंस आपको इतना मिलेगा। इन दोनों का रेशियो निकालिए, ठीक, एम वन और एम टू का रेशियो आ जाएगा कितना, दो। तो इस वैल्यू को आप याद रखेंगे, बहुत पेपर में ये डायरेक्टली इसे पूछ लिया गया है, ठीक, तो option number B is correct answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, पूछ रहा है टू बीम है, one of square cross sectional और दूसरा बीम जो मेरा है वो कैसा है, ठीक, एक एक सर्कुलर है, दूसरा क्या है, स्क्वायर है। तो पूछ रहा है इसका सेक्शन मॉडुलस के बारे में, ठीक है, तो क्या होगा, किसका ज़्यादा होगा, हमारा जो स्क्वायर का होता है उसका सेक्शन मॉडुलस ज़्यादा होता है compare to circular, circular cross sectional. तो ग्रेटर देन सर, ग्रेटर किसका हो जाएगा, स्क्वायर का, लेस कितना किसका हो जाएगा, सर्कुलर का। तो ऑप्शन नंबर डी में देखेंगे स्क्वायर का जो मेरा स्क्वायर क्रॉस सेक्शनल है इसका क्या होगा, मोर होगा, ठीक, और इकोनॉमिकल भी होगा। तो अगर सोल्यूशन देखेंगे इसका तो देख लेंगे सेक्शन मॉडुलस जो होता है मेरा स्क्वायर का क्या होगा, वो ज़्यादा होता है सर्कुलर से, तो option number D is correct answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहा है in a beam at a section carry a shear force F, the shear stress is maximum. कहाँ पे बीम के कहाँ किस पॉइंट पे शेयर स्ट्रेस जो है मैक्सिमम होगा जब उस पे शेयर फोर्स एफ लगाया गया हो, तो कहाँ पे मैक्सिमम होगा। ठीक, अगर बात करें बीम की तो बीम ठीक ऐसे तो बनता है, यहाँ पे शेयर स्ट्रेस कहाँ मैक्सिमम है, इसके न्यूट्रल एक्सिस पे, न्यूट्रल एक्सिस पे शेयर स्ट्रेस का वैल्यू सबसे ज़्यादा है। Option number C is correct answer. ठीक, देख लेंगे यहाँ से फिगर में एक रेक्टेंगल बीम लिया गया, एक आई सेक्शन भी, दोनों से, दोनों के केस में आई सेक्शन में बताया ना अभी सेंट्रॉइड पे इसके यानी कि सेंटर पॉइंट पे मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस मिलता है, उसी तरह रेक्टेंगल का भी है न्यूट्रल एक्सिस पे ज़्यादा मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, पूछ रहे a beam fix at both the end carry uniformly distributed load on entire length, the ratio of bending moment at support to bending moment at mid span. एक मेरे पास कैसा बीम है, फिक्स बीम है, फिक्स बीम है यहाँ पे, और कैसा लोड कैरी कर रहा है, यूनिफॉर्मली लोड कैरी कर रहा है। जब यूनिफॉर्मली लोड कैरी कर रहा है तो पूछा रेशियो बताइए सपोर्ट पे कितना मोमेंट आएगा और मिड स्पान। तो सपोर्ट पे आप जानते हैं, ठीक, सपोर्ट पे कितना मोमेंट आता है, W L square divided by बारह, W L square divided by बारह। और मिड स्पान की बात करेंगे तो कितना आता है, W L square divided by twenty four. ठीक, इन दोनों का जब रेशियो निकालेंगे डब्ल्यू एल स्क्वायर से डब्ल्यू एल स्क्वायर कर जाएगा, ये वैल्यू आ जाएगी चौबीस ऊपर, चौबीस बाई बारह हो जाएगा, जब इसको काटेंगे तो आ जाएगा आपका दो, दो इज करेक्ट आंसर। ठीक है, यानी कि option number D is correct answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, सोल्यूशन देख लेंगे इसका, देखेंगे बेंडिंग मोमेंट ए बीम पे निकाला डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई बारह आया, सब मिड स्पान पे कितना आ गया डब्ल्यू एल स्क्वायर बाई चौबीस, इन दोनों का रेशियो जो निकालेगा तो कितना आ जाएगा, टू के बराबर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, in case of biaxial stress maximum value of the shear stress is given by. आपसे पूछ रहा है मैक्सिमम, मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस का वैल्यू पूछ रहा है जब बीम पे कैसा बाई एक्सियल स्ट्रेस लगाया गया हो, तो उस केस में आपको बताना है क्या होगा मेरा। ठीक, यही तो होता है मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस, यानी कि tau, tau max, tau max is equal to क्या होता है, major principal stress minus minor principal stress divided by two. ठीक, तब क्या हो गया मेरा, इन दोनों का डिफरेंस <clears throat> ये पूछ रहा है यहाँ पे बाई एक्सियल में हो, इधर, इधर इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक, ये तो टू टाइम्स आ जाएगा, लेकिन ऑप्शन में देखते हैं कैसे दिया है, different of the normal stress, ठीक, difference of the normal stress, B option दिया हाफ ऑफ द डिफरेंट, बिल्कुल करिए, देखिए इन दोनों का डिफरेंट कर दिया गया और उसका हाफ कर दिया गया, मेरा शेयर स्ट्रेस मिल गया। ठीक, तो option number B is correct answer. ठीक, option number B is correct answer.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है यहाँ पे, ठीक, देखिए सोल्यूशन इसका हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि in a section undergoing bending the natural surface is subjected to, पूछ रहा है यहाँ पे जो मेरा नेचुरल एक्सिस है उस पर बेंडिंग स्ट्रेस जो है कितना आएगा, ठीक, तो कितना आएगा, जीरो आएगा, यानी जीरो का मतलब जीरो स्ट्रेन होगा, ठीक, कोई भी बेंडिंग स्ट्रेस उस पर डेवलप नहीं होगा, यानी कि option number C is correct answer, ठीक, सी इज करेक्ट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पूछ रहा है maximum dimension of the core section for rectangle cross section under eccentric loading. जब हमारे जो है, ठीक, किसी भी बीम सॉरी किसी भी कॉलम पे, ठीक, इंसेंट्रिक कॉलम है, सॉरी रेक्टेंगल पे जब इंसेंट्रिक लोड लगाया जा रहा है तो उस केस में आपको बताना है कितना आएगा उसका डायमेंशन कोर सेक्शन का, तो होता है कितना, बी बाई थ्री या डी बाई थ्री, तो option number D is correct answer, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछेंगे, पूछ रहा है आपसे the shear force diagram for a cantilever beam subjected to, ठीक, concentrated load at the free end to given by. कह रहा है यहाँ पे जब हमारा जो है एक बीम है, कैसा बीम है, एक बीम है, ठीक है, कंटिलीवर बीम है, जब इसकी एंड पे एक फोर्स लगाया गया है, सॉरी एक लोड लगाया गया है डब्लू, तो पूछ रहा है इसका शियर फोर्स डायग्राम कैसे बनेगा। अरे जब शियर फोर्स डायग्राम निकालेंगे इस क्वेश्चन पे तो ये मेरा डब्लू नीचे आएगा, ठीक है, ये यहाँ पे कांस्टेंट रहेगा, ठीक, जब सपोर्ट पे आएगा तो माइनस डब्लू ऊपर चला गया। कैसा बीम बना, कैसा शियर फोर्स डायग्राम बना, रेक्टेंगल बना, तो option number B is correct answer, ठीक है। थैंक यू दोस्त, अगर आप हमारे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर जरूर कर लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड में शेयर भी। थैंक यू फॉर वाचिंग। जय हिंद, जय भारत।